गाइज आप लोगों के काफ़ी सारे Comments आ रहे थे कि जामोड़ भाई जो न्यू चैंपियन पाथ वाला इवेंट आया है आप इसको कंप्लीट क्यों नहीं कर रहे। हालांकि मैंने अपनी पिछली वीडियो के अंदर कहा था कि भाई चैंपियन पाथ वाले इवेंट मुझे सबसे ज़्यादा अच्छे लगते हैं। उसके गाइज दो रीज़न है। पहला रीज़न तो जैसा कि आप लोग जानते हैं रमज़ान चल रहा है तो टाइम बहुत ही कम मिल रहा है, और दूसरा रीज़न है गाइज थोड़ी सी यहाँ पर पर्सनल प्रॉब्लम हो गई थी जिसकी वजह से मैं थोड़ा सा बिजी था। जैसा कि आप लोगों ने देखा पिछले एक दो दिन से मैं वीडियोस भी अपलोड नहीं कर पाया, लेकिन फिर भी फाइनली गाइज यहाँ पर चैंपियन पाथ के अंदर मैं जो मास्टर वाला इवेंट है जिसमें गोल्डन वाला जो हमें मेडल मिलता है उसके फाइनल में पहुँच चुका हूँ और हमने यहाँ पर फाइनल मैच स्टार्ट कर दिया है। तो वॉरियर के साथ हमारा मैच लगा है यहाँ पर। Let's see देखते हैं गाइज यहाँ पर क्या हम लोग ये फाइनल मैच जीत सकते हैं, क्योंकि ब्रेक हमें मिला है और काफ़ी अच्छा ब्रेक भी मिला है और हमने काफ़ी अच्छे तरीके से ब्रेक किया। उसके बाद यहाँ पर मैं टॉप राइट में खेलूँगा, टॉप लेफ्ट की तरफ मेरी एक पक चली जाएगी क्योंकि ईजी कनेक्शन बना हुआ है। और ये जो बंदा होता है ये होता है हमारा सब्सक्राइबर। लेकिन गाइज फिर भी मैं पूरी कोशिश करूँगा इस गेम को ब्रेक टू फिनिश मारने की, क्योंकि इस तरीके के काफ़ी सारे सब्सक्राइबर्स और हमारे फैंस वगैरह हमें मिलते रहते हैं। तो ज़्यादातर लोग जो ऐसे होते हैं इनडायरेक्ट बोलकर, फिर जो है ना वो जब उनको स्ट्राइकर मिलता है तो वो डायरेक्ट फिनिश करके चले जाते हैं। जाहिर सी बात है मेरा फाइनल मैच चल रहा है तो सामने हमारा जो मतलब ओपोनेंट है उसका भी फाइनल ही मैच चल रहा होगा। तो यहाँ पर से गाइज मैं खेल रहा हूँ टॉप लेफ्ट के लिए रेड को, फिर हमारे सिर्फ तीन पक्स रह जाएंगे। तो मुझे लगता है भाई मैं इस वाले गेम को फिनिश कर सकता हूँ अगर मैं बॉटम लेफ्ट की तरफ जो मेरी एक पक फंसी हुई है उसको अगर किसी तरीके से निकाल लूँ तो। आ, ये पक भी चली गई टॉप राइट में, सिर्फ दो पक्स रह चुके हैं। पहले गाइज मैं सोच रहा था टॉप लेफ्ट में खेलूँगा तो जो ओपोनेंट की पक है ना ऊपर वाली उसको मैं अगर हटा देता हूँ तो भाई फिर मेरी पक की जो पोजीशन है वो क्लियर हो जाएगी, लेकिन वो वाली पक नहीं हट पाती। उसके बाद मैं कंफ्यूज था कि इसको टॉप राइट में खेलना चाहिए या बॉटम राइट के अंदर, लेकिन फिर मैंने सोचा यार बॉटम राइट में खेलते हैं। तो ये शॉट थोड़ी सी इजी तो नहीं रहेगी, इनडायरेक्ट तो इनडायरेक्ट ही होती है, लेकिन गाइज यहाँ पर ये जो शॉट होती है ना वो यहाँ पर मैं मिस कर देता हूँ बहुत ही करीब से, थोड़ा सा एंगल गलत होता है। लेकिन यहाँ पर हमारा जो ओपनर था ना भाई वो ऑटो प्लेयर निकलता है, तो ये चीज़ देखकर ना मुझे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है। लेकिन भाई ये भाई ने बहुत ही नेक्स्ट लेवल काम किया जो कि आज तक नहीं हुआ, शायद एक दो बार हुआ हो पहले, लेकिन ऐसा मैंने नहीं देखा। फाइनल मैच चल रहा हो चैंपियन पाथ का और टर्न भी उसको मिल जाए, उसके पास ऑटो प्ले हो और उसको यकीन हो को वो, वो ये मैच जीत सकता है, लेकिन सिर्फ हमारे लिए वो जो है ये मैच छोड़ दे। हालांकि ऑटो प्ले से मुझे कुछ ख़ास हमदर्दी नहीं है, लेकिन भाई ये बंदे ने जो काम किया है ना भाई नेक्स्ट लेवल यार, ज़बरदस्त। वॉरियर भाई आप जो भी हो यार, लव you हो गया आपके लिए, तो बहुत बहुत शुक्रिया हमें मैच देने के लिए, वरना भाई ये वीडियो शायद और भी ज़्यादा लेट हो सकती थी, क्योंकि मुझे जब दोबारा फाइनल तक पहुंचकर फाइनल जीतना पड़ता इस वीडियो को बनाने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया भाई। तो यहाँ पर फाइनली गाइज हमें जो है ना होली का गोल्डन वाला जो मेडल है ना भाई वो फाइनली मिल चुका है। लेकिन यार ये जो मेडल है मुझे कुछ खास पसंद नहीं आया। और जैसा कि आप लोग जानते हैं साथ में जो है टू वर्सेस टू राइवल्स का इवेंट भी था, उसको भी मैंने कंप्लीट नहीं किया था, मैं थोड़ा सा बिजी चल रहा था।
और मैं इसको मिस नहीं करना चाहता था, क्योंकि अगर मैं इसको मिस कर देता और नेक्स्ट टाइम आखिरी बार जो अब ये टू वर्सेस टू राइवल्स का इवेंट आता तो भाई फिर मैं पक्स को अनलॉक नहीं कर पाता। तो भाई मैंने बिल्कुल भी इस इवेंट को मिक्स, मिस नहीं किया। पहले गाइज यहाँ पर मैं आपको ये वाला मेडल चलकर यूज़ करके दिखाता हूँ, उसके बाद टू वर्सेस टू राइवल्स के जो रिवॉर्ड्स हैं उनको भी कलेक्ट करते हैं। तो ये रहा गाइज न्यू वाला मेडल। उसके बाद गाइज यहाँ पर ये रहा इवेंट। इसके अंदर लास्ट में हम लोग यहाँ पर ये जो पक्स है पंद्रह पीसेस इसको कलेक्ट कर लेंगे। इसी के साथ गाइज हमारे पास इस पक्स के साठ पीसेस हो चुके हैं। हमें टोटल सेवेंटी फाइव पीसेस करने हैं। चार बार इस इवेंट को हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। दो बार सॉरी एक बार और इस इवेंट को कंप्लीट करेंगे तो हमारे पास जो मिडनाइट पक्स है ना वो फाइनली अनलॉक हो जाएंगे। बाकी गाइज वीडियो अगर आप लोग को पसंद आई तो भाई वीडियो को लाइक जरूर करना और Comments करके बताना कि भाई आपके पास मिडनाइट पक्स के कितने पीसेज हो चुके हैं और अब तक आपने कितनी बार इस इवेंट को कंप्लीट कर लिया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।